नमस्ते सारे कंपल्शन पुरी आर्थे एबब जो सबकॉंशियस माईड से आप पुरी आर्थे करते रहें उनको कैसे छोड़ें आईए जानते हैं इस वीडियो में मैं शुबंदोशिय आपके सामें लाया हूँ कि कंपल्शन जो आप बुरी आर्थे करते रहते हैं किसी आदत को छोड़ नहीं पाते हैं या आपका सबकॉंशियस ब्रेन बहुत पॉवर्फुल हो गया है या आपके मन में overthinking हो चुकिए, या सिर्फ आप एक ही विचार के बारे में सोच रहे हैं, आप उस thought, आप उस emotion या आप उस activity, आप उस action से बाहर नहीं आप आ रहे हैं, इसे बोलते हैं, overthinking या compulsion behavior of subconscious, compulsion होना, स्वयम के अंदर एक बहुत सारी emotion, emotional wave, एक समुद्र में जू लहर आते हैं, इसी लहर लोड़ जाना, और आप फिर से बुगदी वीदी कर देते हैं, कुछ भी हो सकता है, जैसे बहुत सारी बुरी आदत हैं, खाने ली आदत हैं, या कुछ भी, subconscious था कोई साब या आगे, जैसे यह बुरी आदत आपके अंदर प्रविश कर दी हैं, धीरे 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 आपको पता भी नहीं चलता, और यह आपकी एक सबकॉंशियंस, एक्टिविटी बन जाती है, आपको पता नहीं है, लेकिन बहारी तोर पर जो बहार से आपको अब्सर्व क पता है, उसको पता चैनल गया कि इस बंदे के अंदर या इस परसंद के अंदर, इस व्यक्ति के अंदर यहां कंपॉंशन एक्टिविटी है, आपको और आपके सबकॉंशियंस ब्रीन को आपके अंदर की जितनी भी शक्तिया लेकिं उनको कमजोर कर देता है, बहुत सारे क अपने मन को, अपने मस्तर को एवं जो आंतरी पूर्जा हैं, उनको खोते जारे हैं, शिन होते जारे हैं यह चीजे, जैसे ही शिन होती हैं, आपका ध्यान नहीं लगता, आपका अंसंट्रेशन एक्टिविटी बहुती कम हो जाती है, आप एक ही चीज के बारे में सोचते पूरे तरीके से फस जाते हैं, इन चीजों से बाहर कैसा आया जाते हैं, इन चीजों से बाहर आने के लिए सरवोकम एवं एक ही बैस्ट रिलाज हैं, मेडिटेशन, किन्तु मेडिटेशन आपसे पहले, जैसे या क्योंकि आप तो फस चुके हैं, अगर आप ये वीडियो पूरेशन क्यों देख रहे हैं, पर आपके अंदर कोई सी भी ऐसी एक्टिविटी है, छो की आपको लगर्ये сказал, तो आप पहले क्या कर सकते हैं, आप तो पहले औब्सर्वेशन करके देखें की एक्टिविटी है क्या मेरे अंदर इसी क्या चीज है। जो मुझे एपुर स जैसे ही आप को ग्यार होगा आप उस इस्तर पर आ चुके हैं कि आप आप जैसे ही स्वेम पर कार्य करने की इस्तर पर आते हैं अब आप क्या कर सकते हैं? कि आप एक activity को लेंगे देजे, एक exercise, एक technique या सिर्फ एक चीज़, 20 minutes, 30 minutes, आप एक regular की बना लेजे, धीरे से उस energy को channelize कर लिए, second part ही हमारा channelization of energy, पहला है observation, second channelize the energy, आप channelize कर लिए, कि आप उस जो बुरी आदत, जो आपके अंदर, जो activity पर आप जितनी energy खंच कर रहे हैं, उसको channelize करके आप एक नई activity पर खंच कर लिए, जैसे सुबह उठकर exercise करना, सुबह उठकर सूर्यूदय को देखना, sunrise पर जाना, सिर्फ कुछ ना हो तो sunrise पर जाना, आप सुबह नई उ channelize कर रहे हैं, जैसे ही आपने energy को channelize किया, आपको प्रभाव देखने लग जाएंगे, 21 दिन के अंदर आपको प्रभाव दिख जाएगा, कि अब मैं उस इस्तर पर आ चुका हूँ, कि मेरी habit पर जा रहे हैं, और नए कार्यों हो रहे हैं, तीसरा है creativity, creation, कुछ उस जो energy channelize हो आपके लिए, आपके लिए, आपके लिए, अब एक नई activity में creative हो जाएगे, कुछ भी creativity को अपना लीजे, सदसंग को अपना लीजे, कुछ भी creativity स्वयम के अंदर जाके अपना लीजे, आप, writing skills जो की best है, speaking, communication, कुछ एक activity को अपना लीजे, और उस एक activity जो आपने, कुछ भ जैसे ही, आपको पता चला, आपने observation technique को अपनाया, आपने generalize करी energy और तीसरा आपने एक पीज डेली राइटिंग करना ही, स्टार्ट कर दिया, आप आएंगे कि किस दिन के अंदर एक, आप एक अलगी personality बनकी उभाएंगे, इन तीन चीजों को अपनाये, observation technique, first, second, generalization of energy, और बहुत बहुत धन्यवाद सेंदन को हमारे subscribe, एब हम लाइक करने के लिए, नहीं करा हो तो आप subscribe करें, like करें, share करें, चैनल को subscribe करें, एब हम comment करके बताएं आपको यह video कैसा लगा, धन्यवाद